Welcome to my channel. आज इस लेक्चर में हम टू डायमेंशनल ज्योमेट्री में जो हमारी polar form में conic की इक्वेशन होती है उसकी हम ट्रेसिंग देखने वाले हैं। तो हमारे पास है tracing of conic L divided by R is equal to one plus E cos theta. ये हमारे पास conic की polar form में इक्वेशन होती है। हमें इसकी ट्रेसिंग करनी है, हमें ये पता करना है कि ये कब सर्कल को, कब इलिप्स को और हाइपरबोला को कब ये रिप्रेजेंट करती है, वो हमें देखना है। तो इसका सोल्यूशन देखते हैं। फर्स्ट केस देखते हैं कि अगर हमारी इसेंट्रिसिटी की वैल्यू जीरो पुट कर दी जाए, फर्स्ट केस यही बनता है, इसेंट्रिसिटी की वैल्यू इसमें जीरो पुट कर दी तो हमारी इक्वेशन क्या आ जाएगी, equation R is equal to L आ गई। अब एल कांस्टेंट है, that means radius क्या आ रही है, रेडियस कांस्टेंट आ रही है, कांस्टेंट रेडियस आ रही है, that means एक इस टाइप का हमारे पास सर्कल बनेगा जिसका सेंटर पोल पे होगा और जिसकी रेडियस है वो किसके इक्वल होगी, एल के इक्वल होगी, जो कि हमारे सेमिलेट सेक्टम है उसकी इक्वल होगी। तो ये हमारा जब E is equal to zero होगा तो पहला केस बन जाता है कि वो हमारी इक्वेशन है वो सर्कल को रिप्रेजेंट करती है। सेकंड केस देखते हैं, अगर हमारे पास ई की वैल्यू वन है, ई की वैल्यू वन है तो इक्वेशन कुछ ऐसी बन जाएगी, यहाँ पर E is equal to one put करने पर L divided by R is equal to one plus cos theta ऐसा बन जाएगा। अब इसको हमें ट्रेस करना है, तो इसके लिए सबसे पहले polar form की ट्रेसिंग का मेथड आता है सिमेट्री चेक करना। तो अगर हम थीटा को माइनस थीटा से रिप्लेस करते हैं तो इक्वेशन में कोई प्रभाव नहीं पड़ता, तो इक्वेशन अनचेंज रह सकती है, अनचेंज रह जाती है। तो हम क्या कहते हैं कि जो कर्व है वो सिमेट्रिक है अबाउट इनिशियल लाइन के अबाउट सिमेट्रिक है। That mean जैसी वो इनिशियल लाइन के ऊपर लाई करिए सेम वैसी इनिशियल लाइन के नीचे भी लाई करेगी। अब थीटा की अलग अलग वैल्यू के लिए हम आर की अलग अलग वैल्यू फाइंड करते हैं। तो इसमें अगर हम थीटा जीरो डिग्री पुट करते हैं तो आर की value L by two, forty five degree पर under root two divided by root two plus में वन इंटू में एल, और सिक्सटी डिग्री पर two L divided by three, ninety degree पर एल और वन एटी डिग्री पर ये इन्फिनिटी को अप्रोच करती है, राइट। तो हम क्या लिख सकते हैं, जब हमारा थीटा है वो जीरो से पाई की तरफ बढ़ता है तो हमारा आर है वो एल बाई टू से इन्फिनिटी तक इंक्रीज करेगा। जब हमारा थीटा जीरो से पाई की तरफ इंक्रीज करेगा तो आर हमारा एल बाई टू से इन्फिनिटी तक जाएगा। तो इसकी ट्रेसिंग करते हैं, theta is equal to zero degree पर ये एल बाई टू को रिप्रेजेंट कर रहा है, कुछ यहाँ पर कंटिन्यूसली इंक्रीज होगा। Theta is equal to ninety degree पर ये एल को रिप्रेजेंट कर रहा है और जब वन एटी पर पहुँच रहा है तो ये इन्फिनिटी को जा रहा है। तो हमारी कर्व कुछ ऐसी आएगी और ये हमारा सिमेट्रिक है इनिशियल लाइन के अबाउट, तो सेम ऐसी ही कर्व ये नीचे भी लाई कर रही है, राइट। तो ये हमारे पास क्या आ जाता है, ये हमारा हाइपरबोला आ जाता है। तो हम क्या कह सकते हैं, जब eccentricity is equal to one होगी तो वो हमारी कर्व है वो हाइपरबोला को रिप्रेजेंट करती है। नेक्स्ट केस देखते हैं। नेक्स्ट केस हमें दे रखा है that is eccentricity की value less than one. Less than one हमारी इक्वेशन ऑफ conic हमें दे रखी है L divided by R is equal to one plus E cos theta. इस इक्वेशन में अगर हम थीटा को माइनस थीटा से चेंज कर देते हैं तो हमारी कर्व की इक्वेशन में कोई चेंज नहीं आता, कर्व की इक्वेशन में कोई चेंज नहीं आता, that means हमारी कर्व है वो सिमेट्रिक है इनिशियल लाइन के अबाउट। अब इसकी ट्रेसिंग करते हैं तो theta is equal to zero degree, इसमें अगर हम theta is equal to zero degree put करते हैं तो हमारा आर क्या है, generally L divided one plus E cos theta होता है। थीटा की जगह जीरो पुट करने पर कॉस जीरो डिग्री क्या होता है हमारे पास में वन होता है। तो ये वैल्यू क्या आएगी, L divided by one plus E आ गई, राइट। और ये हमारी जो वैल्यू है ये लोवेस्ट वैल्यू है क्योंकि इसेंट्रिसिटी लेस देन वन है। इसेंट्रिसिटी क्या है, लेस देन वन है, तो ये जनरली वैल्यू सबसे लोवेस्ट वैल्यू हमारे पास में आएगी। बिकॉज़ मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है कोस थीटा की? वन होती है। लोवेस्ट वैल्यू क्यों आई? क्योंकि आर की ये वैल्यू हमारी क्या है? लोवेस्ट वैल्यू है। वो लोवेस्ट वैल्यू आने का कारण क्या है? क्योंकि कोस थीटा की अगर हम मैक्सिमम वैल्यू देखें तो वो वन आती है। मैक्सिमम वैल्यू आ रही है वन, दैट मीन्स हम क्या कह सकते हैं, ये वैल्यू जो हमारी है, ये मैक्सिमम वैल्यू जब किसी वैल्यू को डिवाइड करती है तो वो मिनिमम वैल्यू देती है। तो ये हमारी आर की मिनिमम वैल्यू है। क्यों? क्योंकि हमारी कोस थीटा की मैक्सिमम वैल्यू वन होती है, तो ये हमारी मिनिमम वैल्यू आ गई, राइट। अब theta is equal to pi by two अगर हम पुट करते हैं तो इसमें पाई बाई टू पुट करने पर कोस नाइन्टी डिग्री क्या होता है? जीरो। जीरो हो गया तो हमारे पास r is equal to L आ गया है। फिर theta is equal to pi one eighty degree पर cos one eighty degree minus one होता है, तो यहाँ पर माइनस वन पुट करने पर r is equal to L divided one minus e, ये हमारे पास मैक्सिमम वैल्यू है। मैक्सिमम वैल्यू क्यों है? ये हमारे पास मैक्सिमम वैल्यू इसलिए आती है क्योंकि कोस थीटा की जो मिनिमम वैल्यू है वो माइनस वन आती है। कोस थीटा की मिनिमम वैल्यू माइनस वन, और यहाँ पर देखेंगे तो मिनिमम वैल्यू यहाँ पुट करेंगे तो ऊपर हमारे पास मैक्सिमम वैल्यू आएगी, तो हमारी रेडियस की मैक्सिमम वैल्यू है वो हमारे पास वन एटी डिग्री पर आती है। तो अगर जनरली देखा जाए, जब हम थीटा को जीरो से पाई की तरफ इंक्रीज करते हैं, थीटा की वैल्यू जीरो से पाई की तरफ जाती है, तो कोस थीटा की वैल्यू प्लस वन से माइनस वन की तरफ डिक्रीज होती है। जब ये वैल्यू डिक्रीज होगी तो आर है वो हमारा कहाँ से कहाँ इंक्रीज करेगा, L divided by one plus e से L divided by one minus e की तरफ इंक्रीज करेगा, राइट। तो हमारे पास में कुछ ऐसी कर्व हमारे पास में आती है, और ये सिमेट्रिक अबाउट इनिशियल लाइन तो सेम ऐसी ही कर्व नीचे भी लाई करेगी। तो ये क्या आ गया, हमारा इलिप्स आ गया है। तो हम क्या कह सकते हैं, ये जो कर्व है जब हमारी इसेंट्रिसिटी की वैल्यू है वो लेस देन वन होगी तो हमारी कर्व है वो इलिप्स को रिप्रेजेंट करेगी। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हमारा है कि हमारी इसेंट्रिसिटी है उसकी वैल्यू ग्रेटर देन वन है। अगर इसेंट्रिसिटी की वैल्यू ग्रेटर देन है तो क्या रिप्रेजेंट करेगी, तो हमें पता है कि L divided by R is equal to one plus e cos theta, ये हमारी कर्व की इक्वेशन दे रखी है। अगर इसको ट्रेस करना है तो हम पहले सिमेट्रिसिटी चेक करते हैं। उसके लिए थीटा की जगह अगर हम माइनस थीटा रखें तो कर्व में कोई प्रभाव नहीं पड़ता, that means equation of curve is unchange. अगर इक्वेशन ऑफ कर्व अनचेंज रहती है तो हम क्या कह सकते हैं, हमारी कर्व है वो सिमेट्रिक इनिशियल लाइन, that means जितनी वो जैसी कर्व इनिशियल लाइन के ऊपर है सेम वैसी इनिशियल लाइन के नीचे भी लाई करती है, तो हमारी सिमेट्रिसिटी आएगी। दैट मीन्स अगर हम जीरो से पाई तक इसको ट्रेस कर लेते हैं तो सेम वैसी उसके नीचे भी आएगी, राइट। तो यहाँ से हम आर लिख सकते हैं L divided by one plus e cos theta. अब थीटा और आर की अलग अलग वैल्यू चेक करते हैं, तो थीटा जब जीरो डिग्री है, थीटा जीरो डिग्री है तो आर की value L divided by one plus e आएगी। जब थीटा पाई बाई टू है तो cos pi by two zero, R की वैल्यू एल के इक्वल आ जाती है। जब थीटा हम जी पाई बाई टू से cos inverse minus one by e, ये हमने एक डेफिनेट वैल्यू मानी है जो कि लेस देन है पाई से, पाई से छोटी है, कोस इनवर्स माइनस के वन डिवाइडेड बाई ई। जब हम 90 डिग्री से इस वैल्यू की तरफ बढ़ते हैं, 90 डिग्री से इस वैल्यू की तरफ बढ़ते हैं तो आर हमारा एल, क्योंकि 90 डिग्री पर तो एल है और इस वैल्यू को यहाँ पर पुट करें थीटा की जगह cos inverse minus one by e, तो हमारे पास क्या आएगा, हमारे पास r is equal to L divided by one plus e और कोस थीटा है, कोस कोस इनवर्स माइनस के वन डिवाइडेड बाई ई आता है। कोस इनवर्स से कोस अपना कैंसिल हो गया, माइनस का ई आ गया, L divided by zero that is equal to infinity. तो हमारे पास क्या आ गया, जब पाई बाई टू से इस वैल्यू की तरफ बढ़ते हैं तो हमारा एल है, आर है, वो चेंज कहाँ से कहाँ होता है, एल से इन्फिनिटी तक इंक्रीज होता है, राइट। तो ये जो पार्ट है वो हमने ग्राफ में ए एल पार्ट से रिप्रेजेंट कर रखा है, ये रहा वो ए एल पार्ट, क्योंकि जीरो डिग्री पर यहाँ था, नाइन्टी डिग्री पर यहाँ था, उसके बाद में cos inverse one by three पर ये इन्फिनिटी की ओर जा रहा है, राइट। अब देखो नेक्स्ट चीज़ देखिए, जब हमारा थीटा है वो cos inverse minus one by e से पाई की तरफ इंक्रीज करता है तो यहाँ तक चेंज होगा, तो आर हमारा इन्फिनिटी से L divided by one minus e की तरफ जाएगा। That means हम क्या रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि L divided by one minus e और ई है वो अपना ग्रेटर देन वन है, ग्रेटर देन वन है that means यहाँ पर कोई नेगेटिव वैल्यू देगा, तो हम क्या लिख सकते हैं, आर हमारा नेगेटिव वैल्यू देने लग जाता है। Negative value means opposite side में आएगा, तो वो पार्ट हमने एल डैश ए डैश से रिप्रेजेंट किया, क्योंकि अगर हम देखें आर अगर हमारा कोस इनवर्स माइनस के वन बाई ई है तो वो माइनस इन्फिनिटी की तरफ है, ये अपना माइनस इन्फिनिटी है, माइनस इन्फिनिटी रहेगा या जनरली इन्फिनिटी लिख सकते हैं, तो वो हमारा माइनस इन्फिनिटी शुरू होता है और जब हमारा पाई तक आता है तो वो हमारे L divided by one minus e तक पहुंचता है और ये वैल्यू भी हमारी नेगेटिव है, तो इस पार्ट को हमने L dash L one dash A dash से रिप्रेजेंट किए। अब ये क्योंकि सिमेट्रिक है इनिशियल लाइन के अबाउट, तो ये अगर हमने पाई जीरो से cos inverse minus one by e तक ये आया तो सिमेट्रिक है इसलिए सेम ऐसा ही नीचे आया। फिर पाई से लेकर cos inverse minus one by e से लेकर पाई तक ये वैल्यू आई तो सेम सिमेट्रिक है इनिशियल लाइन के ऊपर, तो सेम ऐसा ही करो ऐसे आएगा। तो इसे देखा जाए तो ये हमारा क्या है, हाइपरबोला है। That means जब हमारी इसेंट्रिसिटी की वैल्यू ग्रेटर देन वन होगी तो हमारी जो कर्व है वो क्या रिप्रेजेंट करेगी, हाइपरबोला को रिप्रेजेंट करेगी। Thank you.